हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। तो चलिए आज मैं आपके लिए नया इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आया हूं। इस लोगो को आप देख के समझ में आ ही गया होगा आपको कि ये वीडियो जो होने वाला है वो Tally Prime के ऊपर होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ये सेकंड वीडियो में लेके आ रहा हूँ Tally Prime के ऊपर, जहां पर मैं आपको सिखाने वाला हूं कि basically how to install, uninstall and open Tally Prime. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि टैली को इंस्टॉल कैसे करना है, Uninstall कैसे करना है आपके सिस्टम में से, एंड साथ साथ में आप टैली को कितने जगह से कितने तरीके से ओपन कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, हम टाइम ना वेस्ट करते हुए हम सीधा आपको इंस्टॉलेशन प्रोसेस की तरफ लेके चलते हैं। सबसे पहले इसके लिए आपको अगर इंस्टॉलेशन करना है तो आपको गूगल क्रोम ओपन कर लेना पड़ेगा और गूगल क्रोम में यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा Tally Prime setup file. जी हाँ दोस्तों, आप ये डाल दीजिएगा Tally Prime सेटअप फाइल। यहाँ पर मैं आपको क्लिक कर दिया हूं और यहाँ पर जो पहला आपको लिंक आ रहा है tally solution dot com की तरफ से, ये आप ओपन कर लीजिए। ये ओपन करते ही आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको जो Tally Prime का रिलीज वर्जन, लेटेस्ट वर्जन जो न्यू है वो है 2.1, इसे आपको डाउनलोड कर लेना है। तो मैं सिंपली इसे डाउनलोड कर ले रहा हूँ। ये सेटअप फाइल डाउनलोड हो रहा है और ये 42.1 MB का फाइल है। डाउनलोड होने में अराउंड एक मिनट के आसपास जाएगा। तो जैसे डाउनलोड जाता है मैं आगे के प्रोसेस आपको एक्सप्लेन करता हूँ। चलिए दोस्तों, मेरा सेटअप फाइल यहाँ पर कंप्लीटली डाउनलोड हो चुका है। मुझे सिंपली करना क्या है, यहाँ पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर मुझे डाउनलोड के ऑप्शन में जाना है और डाउनलोड ऑप्शन के बाद में मुझे यहाँ पर शो इन फोल्डर करना है और शो इन फोल्डर करने के बाद में मेरा यहाँ पर सेटअप फाइल ओपन हो चुका है जो मैंने डाउनलोड किया था। बस यहाँ पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, क्या करना है आपको, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर। यहाँ पर आपको पूछेगा कि do you want to allow this app to make the change to your device, yes करके आप इसके सिंपली आगे चलिए और जैसे आप आगे चलते हैं आपका टैली का इंस्टॉलेशन प्रोसेस ऑटोमेटिकली चालू हो चुका है। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि इंस्टॉल एप्लीकेशन, तो यस मुझे इंस्टॉल करना है। इंस्टॉलेशन प्रोसेस चालू हो गया है। यहाँ पर यहाँ पर मेरा इंस्टॉल हो चुका है। सिंपली मुझसे पूछ रहा है स्टार्ट Tally Prime, तो मैं यहाँ पे सिंपली क्लिक कर दे रहा हूँ और यहाँ पर मेरा Tally Prime ओपन हो रहा है धीरे धीरे। यहाँ पर सिंपली मुझे करना क्या है, कैंसिल एंड then करना क्या है, एक्सेप्ट। और देखिए यहाँ पे welcome to Tally Prime, यहाँ पर मेरा टैली स्टार्ट हो चुका है। मींस मैंने टैली को कंप्लीटली इंस्टॉल कर लिया है। बेसिकली यहाँ पर मैं एक्टिव न्यू यूजर भी बन सकता हूँ बाय पेइंग अ मनी, और लाइसेंस वर्जन होता है, ठीक है। और मैं बट मैं आपको यहाँ पे ट्रेनिंग दे रहा हूँ तो मैं आपको एजुकेशन मोड पे दूंगा जिसका शॉर्टकट है टी। तो मैं यहाँ सिंपली टी प्रेस करूंगा तो देखिए यहाँ पर आपका टैली स्टार्ट हो गया है। लिस्ट ऑफ कंपनी यहाँ पर कोई भी शो नहीं कर रही है because मैंने अभी तक कोई कंपनी क्रिएट किया ही नहीं है। तो चलिए ये था मेरा इंस्टॉलेशन प्रोसेस। अब हम सीखने वाले हैं कि Uninstall Tally कैसे करते हैं। जी हाँ दोस्तों, Tally Prime को अगर हमें सिस्टम से Uninstall करना है तो हम कैसे करेंगे, चाहे वो डेस्कटॉप हो चाहे वो आपका लैपटॉप हो, तो किस तरीके से हम टैली को आपके सिस्टम में से Uninstall करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। इसके लिए आपको सिंपली करना क्या है, आपको विंडो का की प्रेस करना है, यहाँ पर आपको डालना है कंट्रोल पैनल। कंट्रोल पैनल के बाद आपको सिंपली क्या करना है, उसे ओपन करना है और यहाँ पर आपको करना क्या है, Uninstall ऑल प्रोग्राम पे जाना है और यहाँ पर आपको टैली दिख रहा होगा, टैली का आइकन, इसे क्लिक करके राइट क्लिक करना है और इसे Uninstall कर देना है। फिर इसे सिंपली करना है यस, then आप इसको फिर से कर देंगे यस और ये Uninstall का प्रोसेस चालू हो गया है और इसे सिंपली कर देना है नो। और यहाँ पर देखिए आपका टैली Uninstall सक्सेसफुल हो चुका है दोस्तों, यहाँ पर आपको लिख के भी आ चुका है। तो सिंपली इसे करना क्या है आपको कैंसिल। तो यहाँ पर आपसे पूछेगा कि क्विट सेटअप मैनेजर, यस। तो देखिए यहाँ से आपका टैली का आइकन चले गया है। तो बस मुझे करना क्या है, अब बाहर आ जाना है। तो इस तरीके से आप टैली को Uninstall कर सकते हैं कंट्रोल पैनल में जाकर। ठीक है दोस्तों, अब हम सीखने वाले हैं कि टैली को सिस्टम में किस तरीके से ओपन करते हैं। मींस आप डेस्कटॉप पे हो या लैपटॉप यूज कर रहे हो तो कैसे आप टैली को ओपन करोगे, तो चलिए हम वो प्रोसेस भी देखते हैं। चलिए हम डेस्कटॉप पे आ चुके हैं। यहाँ पर बेसिकली आपको टैली अगर स्टार्ट करना है तो आप तीन तरीके से टैली को स्टार्ट कर सकते हो। पहला तो आप यहाँ पर जो आपको आइकन दिख रहा है डेस्कटॉप पर, इस पे क्लिक करके कर सकते हो। दूसरा, आप इसे राइट क्लिक करके पिन टू टास्क बार में भी ऐड कर सकते हो, यहाँ पे ऐड कर सकते हो। यहाँ से सिंगल क्लिक पे आपको ऑन हो जाएगा और यहाँ पर आपको डेस्कटॉप से डबल क्लिक करना पड़ेगा। तीसरा, यहाँ पर आप टाइप करके भी ऑन कर सकते हो Tally Prime. तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप Tally Prime यहाँ पे भी क्लिक करके आप ऑन कर सकते हो। तो ये तीन तरीका है टैली ऑन करने का दोस्तों सिस्टम में। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि टैली ऑन करना ये तीनों तरीका आपने सीख लिया होगा। और आज की वीडियो में हमने कवर किया है कि how to install Tally Prime, how to uninstall Tally Prime and how to open Tally Prime in your desktop और लैपटॉप। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ में मैं आपसे अलविदा लेता हूं और thanks to watching SP commerce crunch. ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहिए और जिन्होंने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और प्लस बेल आइकन भी प्रेस नहीं किया है तो प्लीज आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार, धन्यवाद, टाटा, बाय बाय, ख्याल रखो अपना, स्वस्थ रहो।